नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है STUDY WITH PN LODHA। साथियों आज हम reet परीक्षा 2022 जो कि जुलाई महीने में आयोजित होने वाली है 22-23 जुलाई को, और उसके बाद में जो मुख्य परीक्षा होगी उसके लिए भी साथ में 1st ग्रेड और 2nd ग्रेड भर्ती के लिए शिक्षण विधियों का पेपर नंबर 8 लेकर आए हैं। बहुत ही अच्छे और शानदार प्रश्न आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। तो निश्चित रूप से जो भी स्टूडेंट अभी से तैयारी करेगा आगे आने वाली भर्ती में उसका सिलेक्शन और अच्छी तरह से एक तरह से सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाएंगे साथियों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक एक प्रश्न को अच्छी तरह से समझते हुए व्याख्या सहित एक एक प्रश्न को हल करेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। आपके पहला प्रश्न है, प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण शिक्षण पढ़ाने हेतु उपयुक्त शिक्षण विधि है। प्रयोग विधि, प्रयोगशाला विधि, प्रयोग प्रदर्शन विधि और व्याख्यान विधि। देखिए प्राथमिक कक्षा की बात की जा रही है, वहां पर आपको क्या पढ़ाना है, पर्यावरण पढ़ाना है छोटे बच्चों को। तो भाई वहां पर आप प्रयोग विधि का तो प्रयोग नहीं करोगे, ना ही प्रयोगशाला विधि का, क्योंकि छोटे बच्चे प्रयोग करके देखेंगे तो लगभग यह मुझे नहीं लगता है कि भाई छोटे बच्चे उसमें सही तरीके से सीख पाएंगे। व्याख्यान विधि भी सही नहीं है साथियों, बल्कि आप संबंधित प्रयोग खुद करेंगे और उसका प्रदर्शन बच्चों के सामने करेंगे तो बच्चे उस चीज़ को अच्छी तरह से सीख सकेंगे। तो चलिए तीसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही है आपके प्रश्न नंबर 1 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 2 पे आते हैं। तो दूसरा प्रश्न क्या पूछ रहे हैं साथियों आपसे, ये देखिएगा। पाठ योजना के किस सोपान के अंतर्गत गृह कार्य दिया जाता है? मूल्यांकन, प्रस्तुतिकरण, प्रस्तावना और पुनरावृत्ति। देखिए प्रस्तावना में तो बच्चों का जो पूर्व ज्ञान है उसको चेक किया जाता है, उसको नवीन ज्ञान से जोड़ने का प्रयास किया जाता है। पुनरावृत्ति में क्या होता है साथियों, जो पाठ पढ़ा दिया जाता है उसको रिपीट किया जाता है। प्रस्तुतिकरण में क्या किया जाता है कि जो पाठ हमें बच्चों को पढ़ाना है उसको अच्छी तरह से डिटेल से इसी में प्रस्तुत करते हैं बच्चों के सामने। तो मतलब यहाँ पर विकल्प नंबर 1 सही है, मूल्यांकन के सोपान में हम बच्चों को गृह कार्य देते हैं। विकल्प नंबर 1 सही हो जाता है प्रश्न नंबर 2 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 3 पे आते हैं। तो साथियों तीसरा प्रश्न है, सबसे खर्चीली विधि मानी जाती है। समस्या समाधान विधि, परियोजना विधि, खेल विधि और प्रदर्शन विधि। देखिए प्रदर्शन विधि तो कम खर्चे में अधिक ज्ञान देने वाली विधि है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। खेल विधि भी, यहाँ पर खेल विधि में कोई खर्चा लगभग नहीं आता, आता है तो बहुत कम आता है। समस्या समाधान या परियोजना, साथियों परियोजना विधि दी गई थी किलपेट्रिक के द्वारा और यही सबसे खर्चीली विधि मानी जाती है। तो विकल्प नंबर आपका कौन सा सही है? दूसरा विकल्प परियोजना विधि वाला प्रश्न नंबर 3 में बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 4 पर, तो चौथा प्रश्न देखते हैं। साथियों प्रश्न नंबर 4 है, लक्ष्य की विशेषता नहीं है।
लक्ष्य साध्य है, लक्ष्य व्यवहारिक है, लक्ष्य आदर्श है और लक्ष्य निश्चित है। देखिए, लक्ष्य की बात की जाती है तो इसमें एक और नाम आता है उद्देश्य का। साथियों, लक्ष्य और उद्देश्य में वैसे अंतर है जैसे वृद्धि और विकास में अंतर होता है। तो यहाँ पर उद्देश्य छोटा रूप होता है और लक्ष्य बड़ा रूप होता है। यह निश्चित भी होता है, आदर्श भी इनको माने जाते हैं और इनको साध्य भी माना जाता है साथियों, लेकिन व्यवहारिक नहीं माना जाता है क्योंकि लक्ष्य व्यवहारिक रूप से नहीं होते हैं। तो यहाँ पर उद्देश्य होते हैं व्यवहारिक रूप से। तो यहाँ पर विकल्प नंबर आपका जो दो है ये लक्ष्य की विशेषता नहीं है, अतः दूसरा विकल्प ही आपके प्रश्न नंबर चार में सही रहेगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या पाँच की ओर। क्या पूछा जा रहा है पांचवें प्रश्न में? अभिनय विधि के जनक कौन है? जीन पियाजे, कार्ल रोजर्स, हर्बर्टसन और जैकब एल मोरेनो। साथियों, अभिनय विधि के जनक यहाँ पर बताना है। जीन पियाजे ने तो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था, ऐसी कोई विधि नहीं दी गई थी इनके द्वारा, यह आपका उत्तर नहीं होगा। कार्ल रोजर्स भी इसका आंसर नहीं है साथियों, नहीं हर्बर्टसन इसका आंसर है, बल्कि इसका सही आंसर है Jacob L Moreno. Jacob L Moreno के द्वारा ही अभिनय विधि का निर्माण किया गया था। तो चौथा विकल्प आपके पांचवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अब हम प्रश्न नंबर छह की ओर। तो चलिए छठा प्रश्न देखते हैं, लेकिन वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, नीचे कमेंट करके बताइएगा कि प्रश्न आपको कैसे लगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है साथियों आने वाली शिक्षक भर्ती के लिए, चाहे वो पात्रता परीक्षा हो या मुख्य परीक्षा। आपको पता है कि मुख्य परीक्षा में भी 40 प्रश्न आपके शिक्षण विधियों के आते हैं, तो इसलिए अच्छी तरह से आप इन प्रश्नों को हल करिएगा। मानसिक विकार ग्रसित बालकों के लिए सर्वश्रेष्ठ विधि है ड्रेकाली विधि, डाल्टन विधि, बुनियादी शिक्षा विधि और बिनेट का विधि। साथियों, बुनियादी बुनियादी शिक्षा विधि तो महात्मा गांधी के द्वारा दी गई थी। इसमें मानसिक विकार ग्रसित नहीं बल्कि जो पिछड़े और नॉर्मल जो बालक होते थे उनको हस्तशिल्प की शिक्षा दी जाती थी। बिनेट का विधि भी इसका आंसर नहीं है, नहीं डाल्टन विधि, बल्कि ड्रेकाली विधि इसका आंसर है। ड्रेकाली विधि ड्रेकाली के द्वारा ही दी गई थी, जो कि मानसिक विकार ग्रसित बालकों के लिए सर्वश्रेष्ठ विधि मानी जाती है। तो विकल्प नंबर आपका एक सही हो जाता है प्रश्न नंबर छः में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात पे आते हैं। तो सातवां प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य है साहित्य की विधाओं से परिचित कराना, अच्छा वक्ता बनाना, अच्छा लेखक बनाना और हिंदी के विविध रूपों से परिचय कराना। तो प्राथमिक स्तर पर बच्चों को जो भाषा शिक्षण कराते हैं लेखक या वक्ता बनाने के लिए नहीं साथियों, ना ही साहित्य की विधाओं से परिचित कराने के लिए, बल्कि हिंदी के विविध रूपों से परिचय कराने के लिए भाषा शिक्षण कराया जाता है। तो यही इसका उद्देश्य है। चौथा विकल्प आपके सातवें प्रश्न में सही रहेगा। साथियों, प्रश्न नंबर आठ है आपके, भाषाई कौशलों का विकास किया जा सकता है शुद्ध उच्चारण के माध्यम से, लिपि व वर्तनी का सही ज्ञान करवाकर, शब्द रचना का ज्ञान कराकर और सभी प्रकार से। देखिए, भाषाई कौशलों का विकास करना है, भाषाई कौशल कौन कौन से होते हैं आपको पता होना चाहिए। श्रवण सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, ये चार भाषाई कौशल होते हैं साथियों। इनका विकास आप बच्चों में करना चाहते हो तो शुद्ध उच्चारण भी आपका होना चाहिए, लिपि और वर्तनी का सही ज्ञान भी आपको होना चाहिए जो आप बच्चों को प्रदान कर रहे हैं, शब्द रचना का बच्चों को ज्ञान करवाइए, अतः सभी प्रकार से आप भाषाई कौशलों का विकास कर सकते हो। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न नंबर आठ में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर नौ पे आएंगे। तो नौवां प्रश्न है, साइलेंट रीडिंग किसकी रचना है? डेचेंट की, स्मिथ की, ब्रायन की और पिंटर की। साथियों, रीट परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है और रीट परीक्षा में क्या थर्ड ग्रेड परीक्षा में भी आया हुआ प्रश्न है। थर्ड ग्रेड में भी इस प्रश्न को पूछा गया है, रीट में भी पूछा गया है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पर देखो, साइलेंट रीडिंग की बात की जा रही है। साइलेंट रीडिंग ब्रायन की रचना है। किसकी रचना है? ब्रायन की। ब्रायन के द्वारा अपनी इस पुस्तक में मौन वाचन पर विशेष महत्व दिया गया था। किस पर? मौन वाचन पर विशेष महत्व इनके द्वारा इस पुस्तक में दिया गया था साथियों। तो थर्ड विकल्प आपके नौवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट दसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए दसवां प्रश्न देखेंगे। निरंतर मौन वाचन से कौन सा दोष आ जाता है? वर्तनी दोष आ जाता है, उच्चारण संबंधी दोष आ जाता है, सीखने में मंदता आ जाती है और लेखन संबंधी गलतियां होती है। तो देखो, निरंतर मौन वाचन आप कर रहे हो, निरंतर मतलब लगातार, तो उससे क्या होने वाला है? वर्तनी का दोष नहीं आएगा, ठीक है, लेकिन सीखने में मंदता भी नहीं आएगी, लेखन संबंधी गलतियां भी नहीं करोगे, ये चीजें नहीं, बल्कि मौन वाचन में क्या होता है, मतलब मन ही मन जिसमें वाचन किया जाए, मन ही मन में, तो उससे हम उच्चारण नहीं करेंगे साथियों, तो अतः उच्चारण संबंधी दोष आ जाता है। सेकंड विकल्प आपके प्रश्न संख्या दस में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या ग्यारह पे आएंगे। तो चलिए ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर ग्यारह आपसे क्या पूछ रहा है। साथ साथियों ग्यारहवां प्रश्न है आपके, शिक्षण सहायक सामग्री को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में, चार भागों में, पांच भागों में और छह भागों में। देखिए, शिक्षण सहायक सामग्री क्या होती है? वह सामग्री जिसका प्रयोग हम शिक्षण के लिए करते हैं, जो शिक्षण में सहायता प्रदान करती है, जो बच्चों को सीखने में अच्छी सरलता से उसका यूज करती है, बच्चों में रुचि का विकास करती है। साथियों, इसके मुख्य रूप से तीन प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं? मुख्य रूप से तीन प्रकार। कौन-कौन से होते हैं? एक तो होती है श्रव्य सामग्री, एक होती है दृश्य सामग्री और एक होती है श्रव्य दृश्य सामग्री। श्रव्य दृश्य सामग्री, ये तीन प्रकार है। श्रव्य में सिर्फ सुनाई देता है, जैसे रेडियो है, टेप रिकॉर्डर है। दृश्य में सिर्फ दिखाई देता है, जैसे श्यामपट्ट है, ग्राफ है, चित्र है। और श्रव्य दृश्य में दिखाई भी देता है और सुनाई भी देता है, जैसे टेलीविजन है, कंप्यूटर है इत्यादि। तो विकल्प एक आपके प्रश्न नंबर ग्यारह में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह पे आएंगे। तो चलिए बारहवां प्रश्न देख लेते हैं, आपके प्रश्न संख्या बारह।
बारहवां प्रश्न है साथियों, वस्तुनिष्ठता की रक्षा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त प्रश्न है। बहुविकल्पात्मक प्रश्न, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, लघुत्तरात्मक प्रश्न और निबंधात्मक प्रश्न। देखिए, वस्तुनिष्ठता की रक्षा आपको करना है साथियों, तो इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त प्रश्न आपको बताना है। वस्तुनिष्ठता का मतलब होता है वह प्रश्न जिनका सिर्फ एक ही उत्तर हो, ठीक है, एक निश्चित उत्तर हो, उसका अलग उत्तर नहीं होता है। तो अति लघुत्तरात्मक, लघुत्तरात्मक और निबंधात्मक ये वस्तुनिष्ठता की रक्षा नहीं करते, बल्कि जो बहुविकल्पात्मक प्रश्न है, जो सत्य असत्य वाले प्रश्न हैं, जो रिक्त स्थान पूर्ति वाले प्रश्न हैं, जो मिलान वाले प्रश्न हैं, ऐसे प्रश्न यहाँ पर वस्तुनिष्ठता की रक्षा करते हैं। तो विकल्प नंबर आपका एक बारहवें प्रश्न में सही है, क्योंकि इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं उनका एक निश्चित उत्तर होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेरह पर। तो तेरहवां प्रश्न, जब किसी प्रश्न का उत्तर प्रत्येक छात्र द्वारा सही दे दिया जाए तो वह प्रश्न नहीं होगा, विश्वसनीय नहीं होगा, वेद नहीं होगा, विभेदकारी नहीं होगा और वस्तुनिष्ठ नहीं होगा। तो देखो यहाँ पर प्रश्न आपसे कह रहा है कि कोई ऐसा प्रश्न है जिसका उत्तर सभी छात्र सभी छात्र सही कर रहे हैं, मतलब वहां पर बालकों में वो प्रश्न अंतर ही नहीं कर पा रहा है। तो अतः ऐसे प्रश्न में किस चीज की कमी होती है? विभेदकारी की विभेदकारिता की कमी होती है। तो तीसरा विकल्प आपके तेरहवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह पे आएंगे। देखो विभेदकारी का मतलब यही होता है कि वह प्रश्न जो सामान्य मंदबुद्धि और प्रतिभाशाली छात्रों में अंतर करे, लेकिन ऐसा इसमें नहीं हो रहा है, तो वह प्रश्न कैसा नहीं होगा, विभेदकारी नहीं होगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह पे आते हैं। तो चौदहवां प्रश्न साथियों, प्रश्न नंबर चौदह है, शिक्षण प्रक्रिया के उपरांत छात्रों द्वारा ग्रहण किया गए ग्रहण किए गए अधिगम की जांच हेतु किया जाने वाला परीक्षण कहलाता है। उसे हम निदानात्मक परीक्षण कहेंगे, उसे हम उपचारात्मक परीक्षण कहेंगे, उसे हम उपलब्धि परीक्षण कहेंगे, या उसे हम इनमें से सभी कह सकते हैं। तो देखो चौदहवें प्रश्न का आपको सही उत्तर देना है। एक बार आप अच्छे से प्रश्न को पढ़ लीजिएगा और फिर इसके सही उत्तर का चयन कर लीजिएगा साथियों। तो चलिए देख लेते हैं सही आंसर कौन सा है। प्रश्न कह रहा है कि आप बच्चों को पढ़ा रहे हो, शिक्षण प्रक्रिया के उपरांत, मतलब बच्चों को आपने पढ़ा दिया है, छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए अधिगम की जांच हेतु कि छात्रों ने कितना अधिगम किया है, छात्रों ने कितना ज्ञान अर्जित किया है, इसके लिए जो परीक्षण आप करते हो साथियों उसको हम उपलब्धि परीक्षण कहते हैं। क्या कहते हैं? उपलब्धि परीक्षण, कि छात्रों ने कितना ज्ञान अर्जित किया है, छात्र कितना सीखे हैं, इसके लिए जो परीक्षण किया जाता है वही उपलब्धि परीक्षण होता है। जबकि निदान उपचार मैंने आपको कई बार बता रखा है कि निदान मतलब क्या होता है कि छात्रों में जो कमियां रह जाती है सीखने में, उन कमियों को जाना जाता है निदान में, और उपचार में उन कमियों को दूर किया जाता है। उपलब्धि में क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि छात्रों ने कितना सीखा है। तो ठीक है, थर्ड विकल्प ही बिल्कुल सही है प्रश्न चौदह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह पे आएंगे साथियों। पंद्रहवां प्रश्न है, सतत व समग्र मूल्यांकन होता है वर्ष के अंत में परीक्षा के माध्यम से, वर्ष में तीन बार दो अंतिम जांचों एवं एक अंतिम परीक्षा के माध्यम से, वर्ष में कभी भी शिक्षक की इच्छा अनुसार और अध्यापन शिक्षा प्राप्ति की संपूर्ण प्रक्रिया में सतत रूप से। तो साथियों, सतत व समग्र मूल्यांकन कब होता है, कैसे होता है, आपको दिए गए विकल्पों के अनुसार बताना है। देखिए, वर्ष के अंत में परीक्षा के माध्यम से सतत एवं समग्र नहीं बल्कि योगात्मक मूल्यांकन कहलाता है। वो तो कैसा कहलाता है? योगात्मक मूल्यांकन। ये आपका आंसर नहीं है। वर्ष में तीन बार दो अंतिम जांच में और एक अंतिम परीक्षा के माध्यम से गलत है ये भी। वर्ष में कभी भी शिक्षक की इच्छा अनुसार गलत है, बल्कि अध्यापन शिक्षा प्राप्ति की संपूर्ण प्रक्रिया में यह सतत रूप से मतलब लगातार यह चलता रहता है। तो विकल्प नंबर आपका चार बिल्कुल सही है। सतत व समग्र मूल्यांकन का मतलब क्या है? जो अध्यापन प्रक्रिया के दौरान संपूर्ण प्रक्रिया में चलता ही रहे। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न नंबर सोलह की ओर। तो चलिए सोलहवां प्रश्न देखते हैं। सोलहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है? निदानात्मक परीक्षण हो सकते हैं, शाब्दिक हो सकते हैं, अशाब्दिक हो सकते हैं, प्रक्षेपित हो सकते हैं और इनमें से सभी। तो साथियों, निदानात्मक परीक्षण शाब्दिक भी हो सकते हैं। शाब्दिक मतलब शब्दों के माध्यम से जो परीक्षण किए जाए। अशाब्दिक भी हो सकते हैं, मतलब बिना शब्दों के, मतलब कोई कार्य दे करके, ठीक है। प्रक्षेपित भी हो सकते हैं, अर्थात यहाँ पर सभी वाला जो विकल्प है वो बिल्कुल सही रहेगा। चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर सोलह में। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर सत्रह की ओर। तो सत्रहवां प्रश्न, छात्र की अधिगम की कठिनाइयों की जानकारी किस परीक्षण के माध्यम से की जाती है? उपचारात्मक परीक्षण के माध्यम से, निष्पत्ति परीक्षण के माध्यम से, निदानात्मक परीक्षण के माध्यम से और इनमें से सभी। तो अभी मैंने कुछ एक दो प्रश्नों पर ही बताया था कि जहां पर छात्र की अधिगम की कठिनाइयों की जानकारी ज्ञात करें उस परीक्षण को हम निदानात्मक परीक्षण कहते हैं। निष्पत्ति में कितना ज्ञान अर्जित किया है ये देखा जाता है और उपचार में उनको दूर किया जाता है जो कमियां हैं। ठीक है, तो इसमें ज़्यादा समझाने वाली बात है नहीं। थर्ड विकल्प ही आपके प्रश्न नंबर सत्रह में सही रहेगा साथियों। तो चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या अट्ठारह की ओर। अठारहवां प्रश्न, मूल्यांकन प्रक्रिया को त्रिकोणात्मक रूप में किसने व्यक्त किया? बी एस ब्लूम ने, मन ने, प्लेटो ने और जॉन ड्यूवी ने। तो देखो, मूल्यांकन प्रक्रिया को जिसके द्वारा त्रिकोणात्मक रूप में व्यक्त किया गया है उसका नाम आपको यहाँ पर बताना है साथियों। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद होना चाहिए सभी को इस प्रश्न का उत्तर। मूल्यांकन प्रक्रिया को त्रिकोणात्मक रूप में बी एस ब्लूम के द्वारा व्यक्त किया गया है। किसके द्वारा? बी एस ब्लूम के द्वारा। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न नंबर अट्ठारह में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या उन्नीस की ओर। तो चलिए उन्नीसवां प्रश्न, शिक्षा का उद्देश्य है क्या? अपेक्षित दिशा में विद्यार्थियों के व्यवहार का परिवर्तन, विद्यार्थियों के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास, विद्यार्थियों का चरित्र निर्माण और एक उचित नौकरी में चयनित होना। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न को समझ करके उत्तर दीजिएगा साथियों। चाहो तो एक बार और प्रश्न को अच्छी तरह से आप पढ़ लो, फिर उसके बाद में विकल्पों को पढ़ लो और फिर सही उत्तर का आपको चयन करना है। देखो, उचित नौकरी में चयनित होना ये शिक्षा का उद्देश्य नहीं होता है, ठीक है। विद्यार्थियों का चरित्र निर्माण करना होता है, विद्यार्थियों के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास करना भी होता है, अपेक्षित दिशा में विद्यार्थियों के व्यवहार का परिवर्तन करना भी होता है। तो फिर अब हम कौन सा विकल्प सही करेंगे? देखो, शिक्षा, शिक्षा का मतलब यह होता है कि बच्चा जब से विद्यालय जाने लगा और पूरे जीवन भर लगभग वो सीखता रहता है। तो शिक्षा का मतलब क्या होता है, जो छात्र है विद्यालय में पढ़ रहे हैं, कॉलेज में पढ़ रहे हैं, अपनी शिक्षा एजुकेशन उन्होंने पूरी की है, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या माना जाता है, विद्यार्थियों के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास। इन तीनों में ये सबसे बेस्ट विकल्प है कौन सा, दूसरा वाला। तो दूसरा वाला ही विकल्प आपके उन्नीसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या बीस की ओर। साथियों बीसवां प्रश्न है, शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में समाजीकरण का अर्थ है अपने सामाजिक मानक स्वयं बनाना, समाज में बड़ों का सम्मान करना, सामाजिक परिवेश के अनुकूल व समायोजन और अनुकूलन व समायोजन और सदैव सामाजिक मानकों का पालन। तो देखो, समाजीकरण का अर्थ बताना है कि समाजीकरण क्या होता है शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में। साथियों चारों ही विकल्प हो सकते हैं आपको सही लग रहे हो, लेकिन फिर भी आपको बेस्ट विकल्प का चुनाव करना है। साथियों समाजीकरण का मतलब क्या होता है कि बालक जिस समाज में रह रहा है उस समाज के जो नियम हैं, उस समाज के जो नियम हैं, रीति रिवाज है, जो वहाँ की विशेषताएं हैं, संस्कृति है, उन चीज़ों को वो माने, उनका विरोध नहीं करे। अर्थात सामाजिक परिवेश के अनुकूल होना और उसमें समायोजन करना ही समाजीकरण कहलाता है। थर्ड विकल्प ही बेस्ट आंसर है इसका और यही सही आंसर माना जाता है। सदैव भी सामाजिक मानकों का पालन करना, मान लो सामाजिक मानक पूर्णतः गलत है, सारे सामाजिक मानक गलत नहीं होते, लेकिन कोई कोई सामाजिक मानक ऐसे होते हैं जो गलत हैं, तो सदैव ये इसलिए ये गलत हो जाता है। समाज में बड़ों का सिर्फ सम्मान करना ही नहीं बल्कि और भी अन्य चीज़ें होती है, तो इसलिए तीसरा ही विकल्प सबसे बेस्ट आंसर है साथियों। नेक्स्ट इक्कीसवें प्रश्न।
साथियों, प्रश्न नंबर इक्कीस है, अध्यापक व अध्येताओं के मध्य अंतःक्रिया का सबसे बड़ा लाभ है। क्या लाभ है? यह प्रभावी शिक्षण में मदद करता है, यह शिक्षक को संतुष्टि प्रदान करता है, यह अध्येताओं को प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करता है और यह बेहतर सामूहिक संबंधों का निर्माण करता है। तो देखो, यहाँ पर अध्यापक तो मतलब जो शिक्षक बच्चों को पढ़ा रहा है, अध्येता मतलब होता है छात्र, तो उनके बीच में अंतःक्रिया होती है, उससे सबसे बड़ा लाभ क्या मिलता है साथियों? तो साथियों इसका जो सही आंसर है वो है विकल्प नंबर तीन, यह अध्येताओं को प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करता है। अध्येता मतलब जो छात्र है उनके किसी भी प्रकार की समस्या है तो वो शिक्षक से आसानी से मतलब बिना किसी संकोच से प्रश्न पूछ सकते हैं। तो थर्ड विकल्प ही आपके इक्कीसवें प्रश्न में सही रहेगा। नेक्स्ट अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं साथियों।
बाईस पर बाईसवां प्रश्न है, दत्त कार्य का उद्देश्य होता है विद्यार्थियों को घरों पर व्यस्त रखना, हस्तलेख में सुधार करना, विद्यार्थियों के अधिगम में माता-पिता की सहभागिता और स्व अधिगम को प्रोत्साहित करना। देखिए, घरों पर व्यस्त रखने के लिए दत्त कार्य, दत्त कार्य मतलब जो होमवर्क होता है वो, वो होमवर्क इसलिए नहीं दिया जाता है कि छात्र घर पर व्यस्त रहे। हस्तलेख में सुधार हो सकता है, विद्यार्थियों के अधिगम में माता-पिता की सहभागिता हो सकता है, स्व अधिगम को प्रोत्साहन, लेकिन सबसे बेस्ट विकल्प है साथियों स्व अधिगम को प्रोत्साहन। स्व अधिगम मतलब खुद ही बालक पढ़े, खुद ही बालक पढ़ेगा तो बिल्कुल दत्त कार्य से बालक में पढ़ने, खुद ही पढ़ने की एक तरह से भावना विकसित होगी। तो चौथा विकल्प आपके बाईसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेईस की ओर बढ़ेंगे। तो चलिए तेईसवां प्रश्न देखते हैं। शिक्षण की सफलता निर्भर करती है किस पर? अभिप्रेरण कौशल पर, मौखिक संप्रेषण कौशल पर, बच्चों की समझ पर और बच्चों की पसंद पर। तो साथियों शिक्षण की सफलता निर्भर किस पर करती है? आपको सबसे बेस्ट आंसर का चुनाव करना है। बच्चों की समझ या पसंद पर नहीं, बल्कि अभिप्रेरण कौशल पर शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। क्योंकि अभिप्रेरण कौशल का मतलब होता है बच्चों को अभिप्रेरित करना। साथियों अभिप्रेरणा ही सीखने की मुख्य आवश्यकता मानी जाती है। अगर बालक अभिप्रेरित नहीं है तो वो उस चीज को नहीं सीख पाएगा अच्छी तरह से। इसलिए पहला विकल्प ही सबसे बेस्ट आंसर माना जाएगा प्रश्न नंबर ट्वेंटी थ्री में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर पर, चौबीसवां प्रश्न। कथन, पुरुष सामान्यतः महिलाओं की तुलना में अधिक बुद्धिमान होते हैं, सत्य है, सत्य हो सकता है, बुद्धि के विविध क्षेत्रों के लिए सही है और लैंगिक भेद को प्रदर्शित करता है। तो कथन क्या कह रहा है कि पुरुष सामान्यतः महिलाओं की तुलना में अधिक बुद्धिमान होते हैं, तो मतलब ये मान लिया जाता है कि पुरुष ज्यादा बुद्धिमान है, महिलाएं कम बुद्धिमान है। साथियों ये तो जेंडर पक्षपात की ओर इशारा कर रहा है, अतः यह लैंगिक भेद को प्रदर्शित करता है। चौथा विकल्प आपके चौबीसवें प्रश्न में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पच्चीसवां प्रश्न देखेंगे, लेकिन वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा साथियों। जब तक एग्जाम होगा तब तक निःशुल्क क्लासें आपको इस चैनल पर रेगुलर मिलेगी, ठीक है। तो अगला प्रश्न देखते हैं, देखिएगा पच्चीसवां प्रश्न, शिक्षा की श्रेष्ठतम परिभाषा हो सकती है तैयारी करना, ज्ञान प्राप्त करना, अधिगम और बौद्धिक स्वतंत्रता। तो साथियों
शिक्षा की श्रेष्ठतम परिभाषा इनमें से क्या हो सकती है? सोच समझकर आंसर दीजिएगा। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न माने जाते हैं। देखिएगा, तैयारी करना तो श्रेष्ठतम परिभाषा शिक्षा की नहीं हो सकती है। ज्ञान प्राप्त करना, अधिगम या बौद्धिक स्वतंत्रता, तीनों में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है। तो अधिगम को ही शिक्षा की श्रेष्ठतम परिभाषा हम कह सकते हैं। अधिगम का मतलब है कि व्यवहार में परिवर्तन आना। कौन सा परिवर्तन? जो परिवर्तन हम चाहते हैं, जो वांछित परिवर्तन है, अनुभवों के माध्यम से जो परिवर्तन आता है वो होता है अधिगम। तो अतः तीसरा विकल्प ही सबसे बेस्ट आंसर है। पच्चीसवें में तीसरा विकल्प सही रहेगा साथियों। तो ये टेस्ट आज का पूरा हुआ। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और 25 में से आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं ये भी कमेंट करके जरूर जाए। कल आपके राजस्थान जीके की क्लास आने वाली है, बहुत ही शानदार, पूर्णतः आरबीएससी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की किताबों में से जो मान्यता प्राप्त किताब है साथियों, ठीक है। तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।